देखो ये क्वेश्चन करना है। Two numbers A and B are selected from 1, 2, 3 to 100 numbers and multiplied. Find probability that A into B is divisible by 3, है ना। Find probability that A into B is divisible by 3. देखो ध्यान दो, दो नंबर सेलेक्ट किए गए कहाँ से, 1 से लेकर के 100 तक। तो देखो एन एस क्या हुआ, एन एस है ना, एन एस क्या हुआ, टोटल नंबर 100 है, उनमें से दो लेने हैं तो हंड्रेड सी टू है ना। देखो 1 से लेकर 100 नंबर है, दो लेने हैं, कोई भी दो ले सकते हैं, तो हंड्रेड सी टू। अब हम चाहते क्या है, अब हम चाहते हैं कि उनका मल्टीप्लाई 3 से डिवाइड हो। तो देखो एन ई कैसे निकालेंगे, एन ई, एन ई का मतलब ए इंटू बी जो है वो 3 से डिवाइड हो। देखो ए इंटू बी अगर 3 से डिवाइड है तो क्या क्या हो सकता है, हो सकता ए बी, ए 3 से डिवाइड हो, बी ना हो, या हो सकता बी 3 से डिवाइड हो, ए ना हो, या हो सकता ए और बी दोनों ही 3 से डिवाइड हो। अगर हम कहते हैं ए इंटू बी 3 से डिवाइड होगा तो 3 केसेस हैं कि ए डिवाइड हो जाए बी डिवाइड ना हो, या बी डिवाइड हो जाए ए डिवाइड ना हो, या दोनों डिवाइड हो जाए, तो 3 केसेस हैं। या देखो ऐसा भी कर सकते हैं कि हम चाहते हैं ए इंटू बी 3 से डिवाइड हो, तो क्या होगा, देखो ए इंटू बी है ना is divisible by 3, A into B 3 से डिवाइड हो ऐसा हम चाहते हैं। तो हम क्या करें, देखो टोटल केसेस निकालें, ठीक है, टोटल केसेस, और उसमें से वो माइनस कर दें जिसमें ए इंटू बी 3 से डिवाइड ना हो। A into B not divisible by 3 है ना। एक तरीका तो ये है कि ए इंटू बी 3 से डिवाइड हो, इसको निकालने का कि या तो ए डिवाइड होगा बी डिवाइड नहीं होगा, या बी डिवाइड होगा ए डिवाइड नहीं होगा, या दोनों डिवाइड होंगे, तो 3 केस बनाए। या 3 केस बनाने से अच्छा है हम क्वेश्चन को निगेटिव अप्रोच से करें, मतलब टोटल केसेस में से हम वो केसेस निकाल दें जिसमें ए इंटू बी 3 से डिवाइड नहीं हो रहा। देखो कौन-कौन से नंबर ऐसे हैं जो 3 से डिवाइड होते हैं। देखो 3 है, 6 है, 9 है, 12 है, 15 है और 99 है। ये वो नंबर हैं जो 3 से डिवाइड होते हैं। कितने नंबर हैं ये, इनको निकाल सकते हैं। तो कितने नंबर हैं ये, ये नंबर 33 है। तो कैसे मालूम चला, टी एन बराबर 99, तो A plus N minus one into D बराबर 99। देखो ये एक ए पी है, है ना, तो ए पी का nth term 99 दिया, ए है 3, और देखो डी भी है थ्री बराबर नाइन्टी नाइन, तो थ्री एन बराबर नाइन्टी नाइन, तो एन कितना हो गया थर्टी थ्री, है ना। ये वो थर्टी थ्री नंबर्स हैं जो तीन से डिवाइड होते हैं। तो वो कितने बचे जो तीन से डिवाइड नहीं होते हैं? Numbers that are not divisible by three, वो नंबर जो तीन से डिवाइड नहीं होते हैं वो कौन कौन से बच्चे देखो, one two four five seven eight and so on. और ये कितने होंगे, ये कितने होंगे बोलो? टोटल नंबर हंड्रेड थे, उसमें से थर्टी थ्री माइनस कर दिए तो बच गए ये सिक्सटी सेवन नंबर जो कि तीन से डिवाइड नहीं होते हैं, है ना। तो ये वो सिक्सटी सेवन नंबर हैं जो तीन से डिवाइड नहीं होते हैं। तो ए और बी इन्हीं में से अगर हम सेलेक्ट कर लें तो इसका मतलब उनका मल्टीप्लाई तीन से डिवाइड नहीं होगा। देखो टोटल केसेस कितने, हंड्रेड सी टू, दो नंबर चुनने के टोटल केसेस हो गए हंड्रेड सी टू। और अब हम वो सिक्सटी सेवन नंबर देखें जो तीन से डिवाइड नहीं होते हैं, उनमें से दो ले लें तो हो जाएगा सिक्सटी सेवन सी टू। तो ये हमारा एन ई आ गया है ना, एन ई। एन ई का मतलब ऐसे नंबर लेना जो तीन से डिवाइड नहीं होते हैं। तो क्या किया, टोटल केसेस में से वो केसेस माइनस किए जिसमें नंबर तीन से डिवाइड नहीं होते हैं, है ना, है ना। हमें वो चाहिए जिसमें हमें दोनों का मल्टीप्लाई तीन से डिवाइड होता है, तो दोनों का मल्टीप्लाई तीन से डिवाइड होता चाहिए। तो हमने टोटल केसेस में से वो केसेस निकाल दिए जिसमें दोनों का मल्टीप्लाई तीन से डिवाइड नहीं होता, है ना। तो ऐसे नंबर सिक्सटी सेवन हैं जो तीन से डिवाइड नहीं होते हैं। इनका मतलब इसमें से अगर हम दो नंबर ए और बी लेंगे, इन नंबर्स में से अगर हम ए और बी लेंगे तो कंफर्म है उनका मल्टीप्लाई तीन से डिवाइड नहीं होगा, क्योंकि ना तो ए तीन से डिवाइड है ना बी तीन से डिवाइड है। ए और बी दोनों में से कोई भी तीन से डिवाइड नहीं है, तो वो सिक्सटी सेवन नंबर है। इन सिक्सटी सेवन में से दो नंबर लेने हैं, है ना, तो उनका मल्टीप्लाई कंफर्म है तीन से डिवाइड नहीं होगा। तो टोटल केसेस में से A into B not divisible by three, ये एन ई हो गया। तो हमारा देखो PROBABILITY क्या हो गया, एन ई, ठीक है, एन ई ये है अपॉन देखो एन एस ये है, ठीक है, अलग अलग करो, दिस अपॉन दिस, तो one minus sixty seven C two upon hundred C two, इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे तो क्वेश्चन का फाइनल आंसर हमको मिल जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान देना, है ना, अच्छा क्वेश्चन है काफ़ी। लिखो बच्चों ध्यान से।